अगर आप उत्तर प्रदेश से हैं और आप bijli connection करवाना चाहते हैं तो आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। यूपीपीसीएल ने इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन का ऑनलाइन प्रोसेस कर दिया है। काफ़ी आसान प्रोसेस है। मैं आपको फॉर्म भरने से लेकर metter lagwane तक का complete process बताने वाला हूं और जो मैं आपको प्रोसेस बताने वाला हूं वो बिल्कुल न्यू प्रोसेस है। और पहले आपको BL Form upload करना पड़ता था, लेकिन अब आप ऑनलाइन ही जनरेट कर सकते हैं। तो पहले से प्रोसेस काफ़ी आसान हो चुका है। तो चलिए बिना देरी करे सीख लेते हैं कि Online new bijli connection के लिए आवेदन कैसे करें। तो आपको सिंपली uppcl की jhatpat connection website पर जाना है। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसे ही वेबसाइट पर जाएंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद ही आप bijli connection के लिए आवेदन कर सकते हैं। अगर आपने पहले ही इसमें रजिस्ट्रेशन कर रखा है तो आपको सिंपली यहाँ पर लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए यहाँ पर आपको अपनी लॉगिन आईडी या फ़ोन नंबर यहाँ पर डालना है। इसके नीचे आपको पासवर्ड डालना है और कैप्चा कोड सामने डालकर आपको लॉगिन पर क्लिक करना है। इसके बाद आप लॉगिन हो जाएंगे। अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं करा है तो रजिस्ट्रेशन करना बहुत आसान है। चलिए मैं आपको बता देता हूं। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है for new registration click here, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अब इसके बाद आपके सामने इस तरीके का एक पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन को लेकर इंस्ट्रक्शन भी दिए गए हैं, तो आप इन इंस्ट्रक्शन को पढ़ सकते हैं। तो चलिए अब हम बिना देरी करे जान लेते हैं कि रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको एप्लीकेंट का सबसे पहले यहाँ पर नाम डालना है जिसके नाम से आप कनेक्शन लेना चाहते हैं। इसके बाद डेट ऑफ बर्थ डालनी है। इसके बाद ईमेल आईडी है तो ईमेल आईडी दे सकते हैं। इसके बाद मोबाइल नंबर डालना है और इसके बाद एक कैप्चा कोड होगा। इस कैप्चा कोड को सामने डालकर आपको रजिस्टर पर क्लिक करना है। जैसे ही आप रजिस्टर पर क्लिक करेंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाएगा। जो भी आपने मोबाइल नंबर डाला होगा उस पर एक एसएमएस आएगा। उस एसएमएस में आपकी लॉगिन आईडी होगी और पासवर्ड होगा। उस लॉगिन आईडी और पासवर्ड से आपको लॉगिन करना है। तो इसके बाद चलिए हम लॉगिन कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको लॉगिन आईडी डालनी है और पासवर्ड डालना है। इसके बाद जैसा कैप्चा कोड लिखा है वैसा कैप्चा कोड सामने डालकर आपको लॉगिन पर क्लिक कर देना है। लॉगिन आईडी की जगह आप मोबाइल नंबर भी डाल सकते हैं। तो हमने झटपट कनेक्शन के पोर्टल में लॉगिन कर लिया है। तो यहाँ पर आप अपनी प्रोफाइल को भी देख सकते हैं। तो इसके बाद आपको new electricity connection application form भरना है। तो यहाँ पर आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब इसके बाद आवेदन करें पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे सामने एक फॉर्म ओपन हो चुका है। तो हमें इस फॉर्म को कंप्लीट फिल करना होगा। फॉर्म को फिल करना बहुत आसान है, मैं आपको complete process बताने वाला हूं। तो यहाँ पर आपको टोटल एट स्टेप को कंप्लीट करना है। तो अभी हम स्टेप वन पर हैं। स्टेप वन में एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करना है। तो चलिए हम एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको फोटो Upload करना है। यहाँ पर आपको Upload पर क्लिक करना है और इसके बाद जहां भी आपका फोटो है वहां से आपको सिलेक्ट कर लेना है। फोटो का साइज हंड्रेड के बी से ज्यादा का नहीं होना चाहिए। फोटो Upload करने के बाद यहाँ पर आपको फॉर्म भरना है। यहाँ पर सबसे पहले आपको पर्पस ऑफ सप्लाई सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आपको काफी ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे कि डोमेस्टिक, कमर्शियल, और भी यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन है, तो यहाँ पर आपको अपने अकॉर्डिंग सिलेक्ट करना है। अगर आपको टेम्परेरी कराना है कनेक्शन तो आपको यहाँ से टेम्परेरी सिलेक्ट करना है। अगर आपको अपने घर पर कनेक्शन कराना है तो आपको डोमेस्टिक सिलेक्ट करना है। अगर आपको कमर्शियल यूज़ के लिए कनेक्शन कराना है, जैसे कि आपकी कोई शॉप है उसके लिए आपको कनेक्शन कराना है तो आपको कमर्शियल सिलेक्ट करना है। और भी यहाँ पर काफ़ी ऑप्शन है। अगर आपको समझ नहीं आ रहा है आपको क्या सिलेक्ट करना चाहिए तो आप कस्टमर केयर पर कॉल कर सकते हैं। 1912 पर आपको कॉल करनी है, वहां पर आपको बताना है। इसके बाद में वो आपको बता देंगे कि आपको यहाँ पर क्या सिलेक्ट करना चाहिए। तो चलिए मैं यहाँ से डोमेस्टिक सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब इसके बाद आपसे पूछा गया है अगर आपकी कोई बिल्डिंग है तो उसमें single to multi point conversion है या नहीं है, तो यहाँ से आपको अपने अकॉर्डिंग सिलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ से नो सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब इसके बाद अगर आपके पास बीपीएल कार्ड है तो यहाँ पर आपको यस सिलेक्ट करना है। यस सिलेक्ट करने के बाद आपको बीपीएल कार्ड की फोटो Upload करनी पड़ेगी। तो हमारे पास बीपीएल कार्ड नहीं है तो हम नो सिलेक्ट कर लेते हैं। अब इसके बाद आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना है। इसके बाद आपको अपना डिवीजन सेलेक्ट करना है। अगर आपको अपना डिवीजन भी नहीं पता तो ये भी आप कस्टमर केयर से पूछ सकते हैं 1912 पर कॉल कर कर। सब एरिया के डिवीजन अलग अलग होते हैं, जैसे कि हमारा सिक्स डिवीजन BULANDSHAHR लगता है तो मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब इसके बाद आपको कितने किलोवाट का कनेक्शन लेना है वो यहाँ पर आपको डालना पड़ेगा। जैसे कि अगर आपको एक किलोवाट का कनेक्शन लेना है तो यहाँ पर आपको वन टाइप करना है। आप एक किलोवाट से कम का कनेक्शन नहीं ले सकते और आप मैक्सिमम 500 किलोवाट तक का कनेक्शन ले सकते हैं। जितने ज़्यादा किलोवाट का आप कनेक्शन लेंगे उसी के हिसाब से आपको फीस पे करनी है। यहाँ पर एप्लीकेंट का नेम होगा। इसके बाद जेंडर सेलेक्ट करना है। जेंडर सेलेक्ट करने के बाद आवेदक की वैवाहिक स्थिति सेलेक्ट करनी है, जिसके नाम से आप कनेक्शन ले रहे हैं। वो अगर मैरिड है तो मैरिड सेलेक्ट करना है, अगर अनमेरिड है तो अनमेरिड सेलेक्ट करना है। अगर एप्लीकेंट फीमेल है और वो मैरिड है तो, तो यहाँ पर पति का नाम डालना है। ओनली फीमेल की कंडीशन में ही हस्बैंड का नाम यहाँ पर टाइप करना है अगर वो मैरिड है, अदरवाइज आपको फादर का ही नाम यहाँ पर टाइप करना है। इसके बाद माता का नाम यहाँ पर टाइप करना है। यहाँ पर मोबाइल नंबर होगा, अगर आपके पास और भी कोई मोबाइल नंबर है वो यहाँ पर टाइप कर सकते हैं। एक ऑप्शन आप क्या करते हैं वो यहाँ पर आप टाइप कर सकते हैं, लेकिन ये ऑप्शनल है। जिस डिटेल पर स्टार बना हुआ है वो डिटेल आपको देनी ही है, ये कंपलसरी है। तो इन दो ऑप्शन पर स्टार बना हुआ नहीं है तो ये डिटेल आप देना चाहें तो दे सकते हैं। इसके बाद आपको कोरेस्पोंडेंस एड्रेस देना है। आपको डॉक्यूमेंट्स में जो भी एड्रेस है वो आपको यहाँ पर देना है। जैसे कि यहाँ पर सबसे पहले मकान नंबर डालना है, बिल्डिंग कॉलोनी डालनी है, लैंडमार्क और मोहल्ला, जनपद सेलेक्ट करना है, पिन कोड डालना है, ये सब यहाँ पर दे सकते हैं। आपको यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब इसके बाद आपसे परमानेंट एड्रेस भी पूछा गया है। अगर आपका डॉक्यूमेंट्स का एड्रेस और परमानेंट एड्रेस सेम है तो आपको यहाँ से इस ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद जो भी आप ऊपर एड्रेस फिल करेंगे ऑटोमेटिक वो नीचे फिल हो जाएगा, आपको दो बार एड्रेस फिल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब इसके बाद आपको यहाँ पर वो एड्रेस देना है जहां पर आपको कनेक्शन लेना है। तो यहाँ पर भी आपको मकान नंबर, खसरा नंबर या प्लॉट नंबर यहाँ पर टाइप करना है और बिल्डिंग कॉलोनी यहाँ पर टाइप करनी है और इसके बाद लैंडमार्क यहाँ पर जरूर टाइप करना है। कोई ऐसी जगह जो आपके आसपास बहुत ज़्यादा फेमस है, उस जगह का यहाँ पर नाम लिखना है और उसके बाद यहाँ पर मोहल्ले का नाम लिखना है और उसके बाद आपका लोकेशन टाइप क्या है, अर्बन है या रूरल है, वो आपको यहाँ पर टाइप करना है। अगर आप गांव में रहते हैं तो आपको रूरल सेलेक्ट करना है और अगर आप शहर में या कस्बे में रहते हैं तो आपको यहाँ से अर्बन सेलेक्ट करना है। इसके बाद अपना जनपद सेलेक्ट करना है, यहाँ से तहसील सेलेक्ट करनी है। अब इसके बाद आपसे एक प्रॉपर्टी आईडी मांगी गई है। अगर आप जहाँ पर भी कनेक्शन ले रहे हैं और वहाँ की प्रॉपर्टी आईडी है आपके पास तो आपको यहाँ पर प्रॉपर्टी आईडी टाइप कर देनी है। अगर आपकी प्रॉपर्टी आईडी नहीं है तो इसे आप छोड़ सकते हैं इस ऑप्शन को। इस पर स्टार भी है लेकिन आप इसे फिर भी ब्लैंक छोड़ सकते हैं। मैंने भी ऐसे ही करा था, मैं इसलिए बोल रहा हूँ। अगर आपके पास है प्रॉपर्टी आईडी तो डाल सकते हैं। इसके बाद पिन कोड नंबर टाइप करना है और प्लॉट का क्षेत्रफल यहाँ पर टाइप करना है। जहाँ पर आप कनेक्शन ले रहे हैं उस प्लॉट का क्षेत्रफल जितना भी है, 22 फुट 20 फुट जितना भी है वो यहाँ पर आपको डाल देना है। और इसके बाद उस प्लॉट का एरिया जितना भी कवर्ड है, जितने में भी मकान बना हुआ है उस प्लॉट में, उसका यहाँ पर एरिया डालना है। अगर उस प्लॉट का एरिया 15 फुट कवर है तो आपको 15 फुट डाल देना है। फॉर एग्जांपल अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको डाल देना है। अब इसके बाद आपसे निकटतम उपकेंद्र का नाम पूछा गया है, अगर आपको पता है तो डाल दो, वरना ये ऑप्शनल है। इसके बाद यहाँ पर आप पैन कार्ड नंबर टाइप कर सकते हैं। अगर आपको टीडीएस का लाभ लेना है तो यहाँ पर आप अपना पैन कार्ड नंबर टाइप कर दीजिए। अब इसके बाद यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है। सबसे पहले जिस स्थान पर आप कनेक्शन ले रहे हैं उसका आपको प्रूफ भी देना पड़ेगा। तो प्रूफ के लिए आप हाउस अलॉटमेंट लेटर अपलोड कर सकते हैं, हाउस रजिस्ट्री भी यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं, हाउस टैक्स रिसीप्ट भी अपलोड कर सकते हैं और रेंट एग्रीमेंट भी अपलोड कर सकते हैं। तो हम यहाँ से हाउस टैक्स रिसिप्ट सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर अपलोड पर क्लिक करना है और इसका साइज 5 एमबी से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने अपलोड कर दिया है डॉक्यूमेंट। अब इसके बाद आपको आईडी प्रूफ के लिए भी एक डॉक्यूमेंट लगाना है। तो यहाँ से आप Aadhaar card, driving licence, PAN card, passport, इनमें से आप एक डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से आधार कार्ड सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आपको आधार कार्ड का नंबर भी डालना है और उसके बाद इसी तरीके से आपको आधार कार्ड का फोटो भी अपलोड कर देना है। अब इसके बाद यहाँ पर एक Self declaration form भी है। पहले आपको self declaration form physically fill करने के बाद उसका फोटो लेकर अपलोड करना पड़ता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अगर आप अभी भी चाहें तो आप फिजिकली Self declaration form को प्रिंट आउट निकलवा कर आप उसे फिल कर कर उसको फोटो लेकर अपलोड कर सकते हैं, लेकिन अब आप जनरेट भी कर सकते हैं। ऑनलाइन ही आप जनरेट कर सकते हैं Self declaration form. आपको फिल करने की जरूरत नहीं है वैसे फिजिकली, और आपको अपलोड भी करने की जरूरत नहीं है। यहीं से ही आप अपना Self declaration form generate कर सकते हैं। Self declaration form generate करने के लिए आपके घर पर जितने भी इलेक्ट्रिसिटी इक्विपमेंट है उनकी आपको डिटेल देनी है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपके घर पर फैन है तो यहाँ से आपको फैन सेलेक्ट करना है। फैन सेलेक्ट करने के बाद फैन कितने वाट का है वो यहाँ से सेलेक्ट करना है।
और फैन कितने हैं, इक्विपमेंट कितने हैं फैन के, वो यहाँ से सिलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ से थ्री सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद ऐड न्यू फॉर्म पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फैन की डिटेल ऐड हो चुकी है। अब यहाँ पर आपको काफी इक्विपमेंट मिल जाएंगे। अगर आप ट्यूबलाइट भी यूज करते हैं तो आपको ट्यूबलाइट सेलेक्ट करना है और कितने वोट की है ट्यूबलाइट वो सिलेक्ट करनी है और कितनी है वो सिलेक्ट करनी है। तो यहाँ से हम थ्री ही सिलेक्ट कर लेते हैं। तो ऐड न्यू फॉर्म पर फिर से क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ट्यूबलाइट की भी डिटेल्स ऐड हो चुकी है। तो इसी तरीके से आपको जितने भी आप इक्विपमेंट यूज करते हैं वो सबकी डिटेल आपको यहाँ पर देनी है। और यहाँ पर टोटल लोड भी आ चुका है, 240 वोट का यहाँ पर टोटल लोड है और टोटल जो इक्विपमेंट है वो सिक्स है। तो इसी तरीके से आप Self declaration form generate कर सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ पर आपको I agree पर क्लिक करना है और इसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आपका एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको आपका एप्लीकेशन नंबर भी मिल जाएगा, इसे आप चाहे तो नोट कर सकते हैं। तो हम फर्स्ट स्टेप कंप्लीट कर चुके हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करना है। जैसे ही आप नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको कुछ प्रोसेसिंग फी देनी है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें ओनली फिफ्टी नाइन रुपीज की पेमेंट करनी है। इसके बाद भी हमें पेमेंट करनी है ऑनलाइन जब हमारा फॉर्म अप्रूव हो जाएगा डिपार्टमेंट के द्वारा। ये ओनली प्रोसेसिंग फी है, आपको ऑफलाइन फी पे करने की जरूरत नहीं है। complete process online है। इसके बाद यहाँ से आपको तीन डेट सेलेक्ट करनी है। जो भी आप तीन डेट सेलेक्ट करेंगे उनमें से किसी एक डेट पर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट वाले आपके घर पर आएंगे, वो वो चेक करने आएंगे कि जहां पर आप कनेक्शन ले रहे हैं वहां पर कनेक्शन लग सकता है नहीं। डिपार्टमेंट के द्वारा चेक करने के बाद जैसे ही आपका फॉर्म अप्रूव हो जाता है तो इसके बाद आप आगे का प्रोसेस कर पाएंगे। तो अभी हमें फिलहाल फिफ्टी नाइन रुपीज की पेमेंट करनी है। तो आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है और आपको प्रोसीड टू पे पर क्लिक करना है। अब इसके बाद आप पेमेंट डेबिट कार्ड से कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड से कर सकते हैं, इंटरनेट बैंकिंग से कर सकते हैं या आप वॉलेट से कर सकते हैं। लेकिन सबसे आसान है क्यूआर कोड। आपको क्यूआर कोड पर क्लिक करना है। इसके बाद मेक पेमेंट पर क्लिक करना है और इसके बाद प्रोसीड विद पेमेंट पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको कुछ देर वेट करना है। इसके बाद इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर क्लिक here to scan पर क्लिक करना है। इसके बाद कोड यहाँ पर शो हो जाएगा, तो इसे स्कैन कर सकते हैं आप किसी भी यूपीआई ऐप से स्कैन कर कर आप पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो पेमेंट स्टेटस यहाँ पर सक्सेस दिखा रहा है। इसके बाद प्रोसीड टू नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पर आपको कुछ दिन वेट करना है। जब भी आपका फॉर्म अप्रूव कर दिया जाएगा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट के द्वारा तो आप आगे का स्टेप कंप्लीट कर सकते हैं। तो जो भी आपने डेट सेलेक्ट करी है मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, उसी डेट पर आएंगे। जैसे ही इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट के द्वारा आपकी सादर रिपोर्ट अपलोड कर दी जाएगी तो इसके बाद आप इजीली अपना आगे का स्टेप कंप्लीट कर सकते हैं। इसके बाद ही आपको टोटल फी की पेमेंट करनी है ऑनलाइन।
एक हफ्ते बाद मैंने चेक करा लॉगिन कर कर, तो यहाँ पर डेट सेलेक्ट करने के लिए आ रहा है। कल विभाग वाले आए थे चेक करने के लिए कि कहाँ पर कनेक्शन लेना है। मुझे लगा कि यहाँ पर साध्य रिपोर्ट अपलोड कर दी गई होगी विभाग द्वारा। तो चलिए मैं यहाँ पर फिर भी डेट सेलेक्ट कर लेता हूँ। आप क्या कर सकते हैं, इनमें से तीन डेट सेलेक्ट करना है। और यहाँ पर विभाग द्वारा एक प्रश्न भी पूछा गया है। विभाग द्वारा आपसे जो भी क्वेश्चन पूछा जाता है उसका आपको आंसर जरूर देना है। जैसे कि यहाँ पर विभाग वालों ने पूछा है प्लीज साइट दिखाएं जहाँ कनेक्शन लेना है, मतलब जहां पर मुझे कनेक्शन लेना है उस प्लेस की यहाँ पर मुझे फोटो अपलोड करनी है। फोटो का साइज मैक्सिमम वन एमबी होना चाहिए। आंसर यहाँ पर टाइप करने के बाद आपको रिप्लाई पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने रिप्लाई दे दिया है। मैंने लिखा है जिस साइट कनेक्शन लेना है उस साइट का फोटो है, देख सकते हैं। तो मैंने एक फोटो अपलोड करा था। तो जो भी क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको भी इसी तरीके से आंसर देना है। अब इसके बाद जो भी मैंने डेट सेलेक्ट की थी, अब मुझे कुछ दिन और वेट करना पड़ेगा। देखते हैं विभाग के द्वारा अब क्या रेस्पॉन्स आता है। तो मैंने आंसर दिया था, तो चलिए मैं अब चेक कर लेता हूं कि वहां पर क्या रेस्पॉन्स मिला है मुझे। तो लॉगिन करने के बाद इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो इसके बाद आपके सामने एप्लीकेशन की डिटेल आ जाएगी आपकी। तो इसके बाद आपको प्रोसेस पर क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं विभाग द्वारा हमें रेस्पॉन्स मिल चुका है। विभाग ने साध्य रिपोर्ट को अपलोड कर दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं संयोजन साध्यता की स्थिति यहाँ पर ओके है। अब इसके बाद यहाँ पर पेमेंट भी होगी जितने की आपको पेमेंट करनी है। जैसे कि यहाँ पर हमें सत्रह सौ निन्यानवे रुपए की पेमेंट करनी है। आपको भी देख लेना है कि आपको कितने की पेमेंट करनी है। अब चलिए हम सिंपली बिना देरी करे पेमेंट कर देते हैं। पेमेंट करने के लिए आपको प्रोसीड टू नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब इसके बाद आप फोर्थ स्टेप पर आ जाएंगे। अब इसके बाद आपको फिर से प्रोसीड टू पे पर क्लिक करना है। अब इसके बाद हम नेक्स्ट पेज पर आ चुके हैं। तो यहाँ पर आपको एग्री करना है और इसके बाद आपको प्रोसीड टू पे पर क्लिक करना है। अब इसके बाद सिंपली आपको पेमेंट करनी है। पेमेंट आप क्रेडिट कार्ड से कर सकते हैं, डेबिट कार्ड से कर सकते हैं, इंटरनेट बैंकिंग से कर सकते हैं। सबसे ईजी है क्यूआर कोड से आप पेमेंट कर सकते हैं। क्यूआर कोड को आपको स्कैन करना होगा अपने यूपीआई ऐप से। इसके बाद आप इजीली पेमेंट कर सकते हैं। तो मैं क्यूआर कोड से पेमेंट करना चाहूंगा तो आपको यहाँ पर क्यूआर कोड को सिलेक्ट करना है। इसके बाद मेक पेमेंट पर क्लिक करना है। इसके बाद प्रोसीड विद पेमेंट पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं एक क्यूआर कोड आ चुका है, इस पर क्लिक करना है। ये क्यूआर कोड शो हो जाएगा। आप जो भी यूपीआई ऐप चलाते हैं, जैसे कि फोन पे, गूगल पे, कोई भी आप यूपीआई ऐप चलाते हैं, उससे आपको इस कोड को स्कैन करना है। फॉर एग्जाम्पल आप फोन पे से इस कोड को स्कैन कर कर पेमेंट कर सकते हैं। तो चलिए मैं पेमेंट कर देता हूं। तो जैसे ही आप पेमेंट करेंगे तो आपको ये रिडायरेक्ट कर देगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने पेमेंट कर दी है, पेमेंट का स्टेटस सक्सेस दिखा रहा है। अब इसके बाद आपको प्रोसीड टू नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पर प्रिंट इनवॉइस का ऑप्शन है, तो आपको इनवॉइस को प्रिंट कर लेना है। जो भी आपने पेमेंट की होगी इस इनवॉइस में उसका प्रूफ होगा। प्रिंट इनवॉइस पर आपको क्लिक करना है और इसके बाद चाहे तो आप इसे सेव कर सकते हैं पीडीएफ फाइल में, या आप इसका इंस्टेंट प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। इसके बाद आपको प्रोसीड टू नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करना है। अब इसके बाद में आपके सामने नेक्स्ट स्टेप आ जाएगा, तो हम सिक्स्थ स्टेप पर हैं। अब यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा क्या आपका स्थल मीटर लगाए जाने हेतु तैयार है, तो यहाँ पर आपको यस सेलेक्ट करना है। जैसे ही आप यस सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आपसे डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए बोलेगा, लेकिन ये ऑप्शनल है, अगर आप अपलोड भी नहीं करेंगे तो फिर भी आपका प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको मीटर लगवाने के लिए तीन डेट्स को सिलेक्ट करना है।
इनमें से आप कोई भी तीन डेट सेलेक्ट कर सकते हैं जिन डेट्स को भी आपको मीटर लगवाना है। तो हम स्टार्टिंग की तीन डेट्स को सिलेक्ट कर लेते हैं। इनमें से किसी एक डेट पर विभाग वाले हमारे यहाँ मीटर लगाने के लिए आएंगे। अगर आपसे कोई पैसे लेता है तो आपको पैसे बिल्कुल भी नहीं देने हैं। अब इसके बाद यहाँ पर आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी वर्क कंप्लीशन डिटेल सेव हो चुकी है। अब इसके बाद आपको क्लिक here पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर लिखा हुआ आ चुका है मीटर लगवाने हेतु अंतिम तिथियां यूपीपीसीएल को प्रेषित कर दी गई हैं। तो यूपीपीसीएल के द्वारा आपको अंतिम तिथि सूचित कर दी जाएगी, एसएमएस आपके पास आ जाएगा। तो अभी हम सेवंथ स्टेप पर है। जैसे ही आपका मीटर इंस्टॉलेशन हो जाएगा उसके बाद आपको एट्थ स्टेप पर जाना है और वहां पर आपको आपका अकाउंट नंबर मिल जाएगा। अब चलिए हम वेट करते हैं मीटर लगने का। अब जैसे ही आपका मीटर लग जाता है तो यहाँ पर आपको सेवंथ स्टेप पर मीटर संख्या मिल जाएगी। अब इसके बाद आपको नेक्स्ट करना है। अब जैसे ही आप नेक्स्ट करेंगे तो आपकी सभी डिटेल आ जाएगी। अब सबसे नीचे यहाँ पर आपको कनेक्शन का सर्टिफिकेट मिल जाएगा, इसे आपको पीडीएफ में डाउनलोड कर लेना है। इसका आप प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं। इस सर्टिफिकेट में आपकी सभी डिटेल होंगी, जैसे कि अकाउंट नंबर और आपका name, application number, division name. तो इस तरीके से आप कनेक्शन करवा सकते हैं घर बैठे। I hope आपको वीडियो जरूर पसंद आई होगी। अगर आपको कुछ पूछना हो तो comment कर कर मुझे जरूर बताना। और यार अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार लाइक कर दीजिए, बहुत मेहनत से वीडियो बनाई है और इस वीडियो में बनाने में काफी टाइम लग चुका है। तो इस वीडियो में बस इतने ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.